Hello students, आज के इस वीडियो में हम सांख्यांकी से समंदित एक टॉपिक का अध्यान करेंगे जिसे केंदरी प्रवर्तियों के माप के नाम से जाना जाता है इस टॉपिक में आज के इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि सकत्त तक श्रेंडी में मद्येका का निर्दारन किया जाता है जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियो में देखाता है पर जिब 37 श्रेणी होती है तो मद्यका की पोजीशन निकालने के लिए यूज करा जाता है M बराबर साइज औफ N वाइट टूथ आइटम में जहां व्यक्तिकत्व खंडी स्रेणी में साइज ओफ N प्लस 1 वाइट तू यूज किया जाता है वही 27 श्रेणी में पोजीशन ग्याद करने के लिए मीडियन की पोजीशन निकालने के लिए पहले यूज किया जाता है साइज ओफ N प्लस N वाइट टू टाइटम वैल्यू और जब इससे पता चल जाता है कि हमारा मद्यका मालिजे 30 से पोट्टी के बीच मारा है कुछ भी तो सही मद्यका का निर्दारण करने के लिए L1 प्लस I अपॉन F N वाइट टू माइनस C यह फॉर्मूला प्रियोग में लिए जाता है L1 इसमें होता है मद्यका वर्ग की निचली सिमा इसमें I होता है वर्गंपरा F होता है मद्यका वर्ग की आपरदी C होता है मद्यका वर्ग के पहले वाले वर्ग की की संचया होता है और N वराबर होता है सिगमा है तो सबसे पहले क्या करेंगे N वराबर N वाई 2 से हम वो पता करेंगे कि मद्यका किस वर्ग में लाइच कर ली है उसके बाद सही यहां यू आएगा कि मद्यका 60 to 20 के बीच में है यह 21 to 25 के बीच में एक पोजिशन पता चलेगी कि मद्यका यहां से यहां के बीच में है उसके बाद सही मद्देखा निकालने के लिए L1 प्लास आई अपॉन F N by 2 माइनस C इस फॉर्मूले का प्रियोग करके मद्देखा निकाली जाएगे अगर क्लास इंटरवल उल्टा दिया हूँ उल्टा दिया हूँ किने का तत पर यह हो कि 41 से 45 उपर दिया हो फिर यह फिर यह यानि आवरोही करम में दिया हो तो मद्देखा पास संसोधित रूप काम मिलेते हैं L2 माइनस I अपॉन F N by 2 माइनस C इससे भी मद्देखा निकाले तो मद्देखा की वेल्यू वही आएगी अगर आरोही क्रम में यानि बढ़ते वे क्रम में क्लास इंटरवल दिया हो तो आपको यह वाला पुर्मूला लगना है और गड़ते वे क्रम में निकालने के लिए अब देखिए किस प्रिकार से इसके निकाली जाती है इसके लिए एक सवाल लिया है क्यूशन है 1-5, 6-10, 11-15, 16-20, 21-25, 26-30, 31-35, 36-40, 41-45 यह फ्रिक्मेंसी दिरकी 7, 10, 16, 32, 24, 18, 10, 5, and 1 दी जाते है फ्रिक्मेंसी तो सबसे पहले क्या करेंगे यह इनकुलूजी उसी दीजे इसको एक्सकुलूजी में बतलेंगे तो इसके लिए क्या देखी एक कांतर है 5-6, 1 कांतर है 10-11, 1 कांतर है 20-21, 1 कांतर है तो हम 0.5 बताएंगे और 0.5 जोड़ेंगे क्योंकि करना होना minus and plus difference by 2, so minus and plus 1 by 2, so minus and 1 0.5 यहां देखी यह आजाएगा 0.5 से लेके 5.5 यह आजाएगा 5.5 से लेके 10.5 यह आजाएगा 10.5 से 15.5 इससे में जोड़ेंगे तो आएगा 20.5, 21 में से 0.5 बताएगे तो आएगा 20.5 यह होजाएगा 25.5 और 25.5 से यह होजाएगा 30.5, यह होजाएगा 30.5 से 35.5, then 35.5 से 40.5 और last होजाएगा 40.5 से 45.5 कि हमने class interval को सही कर लिया इसके बाद frequency वर की भई है 7, 10, 16, 32, 24, 18, 10, 5, 1 अब इसके लिए हमको क्या चाहिए हमको CF निकालने पड़ेगी कमल्टी frequency जब पर मद्यका निकालने होती है F दिया होता है तो CF निकालने होती है कमल्टी frequency 7 इस 7 में 10 जुड़ेगा 17 फिर 17 में 16 जुड़ेगा 33, 33 वर 32 जुड़ेगा 65 65 में जुड़ेगे तो एड़ा 89, 89 और 8 जुड़ेगा 107, 117 117 में 5 जुड़ेगे 122 और 123 हमने यह क्या कर लिया हमने पहले inclusive series को exclusive में change किया इसके लिए इसमें से 0.5 बटा है इसमें जुड़ा इसके पाद हमने अब ही देखेंगे एम बराबर साइज और 123 बाई टूथ आइटम वेली तो एम बराबर साइज ऑप 61.5 आइटम वेली तो यह तो हमारा फ्रिक्वेंसी हो जाएगी मद्यका वर्ग हो गया 55.5 तो मद्यका वर्ग मद्यका वर्ग की अबरती होगी 32 यानि मद्यका वर्ग की अबरती एक बराबर 32 और मद्यका वर्ग के पहले की अबरती सी बराबर 33 क्लास इंटर्वाल 5 पर फॉर्मुला यूज करेंगे फॉर्मुला लगाएंगे एम बराबर l1 प्लस i अपोन f n बाइट 2 माइनस c यह फॉर्मुला मद्यका कर लगाएंगे एम बराबर l1 लवर लिमिट लवर लिमिट है 15.5 प्लास इंटर्वाल है 5 फ्रिक्वेंशी है 32 एन बाइट 2 हमार आया 61.5 अब भी निकाला आमने 61.5 माइनस 33 तो यह आएगा आपका 15.5 प्लस 5 मॉल्किप्लाई मॉल्किप्लाई 61.5 से 33 को बिटा देते हैं 61.5 माइनस 33 तो यह जाएगा एम बराबर 15.5 प्लस 28.5 को 5 से मॉल्किप्लाई करके इसमें 32 का बाग देंगे तो आएगा 4.45 इनको जोड़ेंगे आएगा मद्यका बैट इस 19.95 सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले साइच और एंबाइट तू ताइटम वेलियम के माध्यम से पोजीशन निकालने हैं कि मद्यका कहां है उसके बाद यहां देखना है कि 61.5 सबसे पहले कहां इंक्लूड होगा वह मद्यका वर्ग हो जाएगा इस मद्यका वर् अबरतिस ही हो जाएगी तो हमने यहां 15.5 रखा आई इन दोनों का अंतर 5 रखा यह मद्यका वर्ग की आवरति यह 16.1.5 और यह पहले की संचय आवरति करके हमने मद्यका की दना करी तो इस प्रकार से अगर आपको कंट्यूल सिरीज मिलती है तो कंट्यूल सिरीज में मद् आपके बताएंगे अब मालीचे आपको दे दिया मद्यविंदू एक्स अध्यविंदू अब मालीचे मद्यविंदू है तो मद्यविंदू से पहले बर्गंत्राल निकालना पड़ेगा उपने को यानि मद्यविंदू जो दे रखा है मद्यविंदू मिडवेल्यू बराबर हो तीक L1 प्लस L2 दिवाइड़ बाई टू अब मद्यविंदू से बाद इंत्राल लिकालना ता अब देखें दर्दस कांतर है सब में दर्दस कांतर है तो आप क्या करेंगे माइनस एंड प्लस डिफरेंस बाई 2 माइनस एंड प्लस 10 बाई 2 माइनस एंड प्लस 5 यानि एक में से तो 5 गृट आये जोड में जोनों तो 5 जोनों तो 50 यहीं पकार से यह 50 चुट 60 हो जाएगा, यह 60 to 70 हो जाएगा, यह 70 to 18 हो जाएगा, यह हमारा क्लास इंटरूम होगे है, Frequency दे रखिये, Frequency आपको दे रखिये 15, 20, 25, 24, 12, 31, 71, 52, 15, 20, 25, 24, 12, 31, 71, 52, अब देखिये, मद्य का निकालना है, तो सबसे पहले इसमें हमको यह देखना था कि अगर मद्यविंदू आएगा, तो मद्यविंदू से आपको क्या करना है, वर्ग अंत्राल निकालना है, अब देखिये, वही कमल्टी स्रिक्वेंच निकलनी जाएगी, मद्यविंदू निकालने के लिए, 15, 35, यह होजागा 60, के लिए, 15 में 20 जोड़ा, तो आएगा 35, 35 में 25 जोड़ा, तो आएगा 60, इसमें 24 जोड़ेंगे, तो आएगा 84, इसमें 12 जोड़ेंगे, तो आएगा 96, फिर आप 31 इसमें जोड़ दीजे, तो यह आएगा 127, और 71 जो और 52 इसमें जोड़ दीजे 250 यह हमारा आजा है अब मद्दे का निकाल ले के लिए हम क्या करेंगे M बराबर size of N by tooth item value यह formula use करेंगे M बराबर size of 250 upon tooth item value इसमें देखेंगे सबसे पहले 125 का जोड़ता है यहां जोड़ा इसका मतलब हमारा median group हो गया 50 to 60 और median group की frequency हो गई 31 और pre frequency हो गई frequency हो गया 96 और फर्मूला लगएंगे M बराबर L1 plus I upon F N by 2 minus C यह formula median ते लगएंगे M बराबर lower limit median T lower limit ay 50 class interval ay 10 frequency ay 31 N by 2 by I is 125 minus पेले की कमलती frequency ay 96 इसको solve करना है M is equal to 50 plus 10 multiply 96 25 29 divided by 31 इस प्रकार से अगर आपको center size दे रखी हो तो center size से आपका लिए class interval निकालेंगे फिर class interval निकालकर आप उसका median निकालेंगे तो इस प्रकार से भी हो तो आप इसको कर सकते हैं इसके अलवा देखिए इस प्रकार से भी इसके अलवा कई तरीके से सवाल आ सकता है क्यूस्टेन ऐसे भी आ सकता है marks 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 दे रखें less than माल लीजे 100 दे रखार फिर less than 90 दे रखार less than 80 दे रखार less than 70 दे रखार less than 60 दे रखार less than 50 less than 40 less than 30 less than 20 और less than 10 यह marks दे रखें 100 से कम marks आए एक क्लास में 100 बच्चे दे इस सोई बच्चों के marks number of students सोई बच्चों के सो से कम number है 93 ऐसे बच्चे थे जिनको 90 से कम मिला 70 बच्चे ऐसे थे जिनको 80 से भी कम मिला 64 बच्चे ऐसे थे जिनको 70 से भी कम मिला 58 बच्चे ऐसे थे जिनको 60 से भी कम मिला 34 बच्चे ऐसे थे 50 से भी कम मिला 40 से कम लाने वाले बच्चे थे 23 30 से कम लाने वाले बच्चे थे 12 और 20 से कम लाने वाले बच्चे थे 7 और 10 से कम बच्चे आए 2 मार्व साय एक कश्या में जो मार्व साय बच्चों के हंड्रेट का पेपर हुआ हंड्रेट बच्चों ने परिच्छा दी उसमें से कोई भी बच्चों को हंड्रेट से कम मिला 90 से कम मिले 93 को यानी 100 और 93 के बीच में कितने बच्चे थे इसी प्रकार से 80 से कम 70 बच्चों कहीं, यानी इन दमों के बीच में कितने बच्च थे तो हम इसका क्लास इंटर्वल हम मनाएंगे तो आएका देखे 90 से लेके 100 की बीच में कितने बच्चा है। 80 से लेके 90 के बच में कितना है। 60 के बच्च में कितना है। 50 से लेके 60 के बिच में कितना है, 40 से लेके 50 के बिच में कितना है, 30 से लेके 40 के बिच में कितना है, 20 से लेके 30 के बिच में कितना है, 10 से 20 के बिच में कितना है, और 0 से 10 के बिच में कितना है, इसको हल करने का तरीका है, आप चाहें तो नीचे से स्टार्ट कर सकते हैं, आप च या इदर 7, कैसे कि आपने 100 से 93 को बिटा है, दूसरे में 93 में से 70 को बिटा है, तो आपको क्या करना है, 70 से 64 को बिटाना है, तो यह आए आपका 6, अब 64, 70 से 64, अब 58, 64 से 58 को बिटाना है, फिर 6 आएगा, अब आपको 58 से 34 को बिटाना है, यह आएगा 24, फिर आपको 34 से 23 को बिटाना है, आएगे 11 बच्चे, फिर 23 से 12 बच्चों को बिटाना है, तो आएगा 11 बच्चे, फिर 12 से 7 बिटाएंगे, पाई पाईगा, 7 से 2 गटाएंगे, 5 पाईगा, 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 यह अपने को आ गया, students निकालना, अब इसको कैसे करना है, इसको आप समझे, इस प्रकार से यह दे रखाओ, less than, यह क्या थे रहा है, कि less than 100, 100 student है, less than 90, 93 है, यानि 90 से 100 के बीच में कितने बच इस प्रकार, 80 से कम 70 बच्चे, 90 से कम 93 बच्चे, तो 80 से 90 के बीच कितने बच्चों के मास है, 23, तो इस प्रकार से हमको इसको निकालना है, अब क्या करेंगे, आप इसका, आप देखिए, आपने सही किया आगे, तो इसको total खरी यह 100 आएगा, तो हमने क्या करना है, 30 plus 12 plus 24 plus 22 plus 12, that is 100, इसको आप जोड़कर देखिए, कि 100 आता है, तो इसका मतलब आपने सही किया है, अब क्या मल्टी फ्रिक्वेंसी निकालना है, 7, 30, 36, 42, 66, 77, 88, 93, 98, 100, मद्य का निकालने के लिके लिए, M बराबर, size of, N by tooth item value, तो आज़ागा, M बराबर, size of, 100 by tooth item value, तो आएगा, M बराबर, फिप्टी यहां जुड़ा है, तो यह हमारा median class हो जाएगा, यह हमारी frequency हो जाएगी, यह इससे पहले की frequency हो जाएगी, M बराबर, L2 minus I upon R, N by 2 minus C, क्योंकि देखे, class interval जो है, वो descending order में 9, देखे, गिरता जाएगा, गिरता जाएगा, तो हमारे को formula यह यूज करना है, जब भी class interval गिरेगा, तो हमको यही formula यूज करना पड़ेगा, अब यहाँ देखे, M, L2 का मान, यह हमारा मद्दे का बाग है, L2 का मान है 60, देखे, पहले 11 का मान में यूज करते थे 50, अभी आया 60, I है, इसमें 24, sorry, class interval है 10, frequency of median group है 24, और उससे, C बराबर है 42, तो हम लगाएंगे, M बराबर, 60-10 upon 24, 50-42, so M is equal to 60-10 upon 24, multiply 8, 3 times कटा, तो M बराबर है, 60-3.33, so M आजाएगा 56.67, यह मद्दे का बाग कर जाएगा, क्योंकि हमको क्या करना है, 60-3.33, तो आएगा 56.67, इस प्रकार से, अगर less than series और class interval इस प्रकार से गिरता गुआ हो, तो हमको मद्दे का निकालने के लिए, formula आपको जो यूज़ करना है, वो M बराबर, L2-I upon F, N by 2 minus C formula हमको यूज़ करना पड़ेगा, इसके अलावा देखिए, अधर class interval समान नहीं हो, तो भी मद्दे का निकाली जा सकती है, और open end series में भी मद्दे का निकाली जा सकती है, यानि मद्धिका निकालने के लिए हमको सारे पदों की जरूरत नहीं होती है कुछ पद होंगे तो भी मद्धिका निकाली जा सकती है में के सवाल बताएंगे आपको मानिदे क्लास इंटरवल एकवल नहीं है X दे रखा है 0 to 5 उसके बाद 5 to 8 10 to 14 उसके बाद 14 to 19 दे रखा है उसके बाद 22 to 30 दे रखा है उसके बाद 32 to 35 35 to 40 और 40 and above दे रखा है क्लास इंटरवल देखिए बिल्कुल अलग अलग है यहां 5 का डिफ्रेंस है यहां 2 का 3 का डिफ्रेंस है यहां 4 का डिफ्रेंस है यहां 5 का डिफ्रेंस है यहां 10 का डिफ्रेंस है यहां 5 का डिफ्रेंस है यहां 5 का डिफ्रेंस है यहां 5 का डिफ्रेंस है यहनि अने क्लास इंटरवल है और फिक्वेंस ही दे रखिए 6 देन 2 4 5 14 4 5 14 7 4 8 अब देखिए अब class interval unequal है तो इसको हम in exclusive में भी change नहीं कर सकते हमको direct क्या करना है अगर ऐसा हो तो CF निकालना है देखिए अगर आपको median निकालना है अगर आपको mode निकालना है तो class interval को बराबर करना है पर आपको median निकालना है तो जरूरी नहीं है कि class interval बराबर हो तो अप्रिकों क्या गड़ना 6, 8, 12, 12 और 5, 17, 31, 38, 42, 50, यह हमने CF निकाल दे, M का फर्मूला इसकरेंगे, M बराबर साइज और N बाइट टूथ आइटम वेल्यू, तो M बराबर हो जगा है, साइज और 50 अपॉन्ट टूथ आइटम वेल्यू, M बराबर हो जगा है, 25 अइटम, 25 सबसे पहले यहां चूट रहा है, तो यह हमारा मेडियल गुरूप हो जगा है, यह फ्रिक्वेंसी हो जाएगी, यह सी हो जाएगी, फॉर्मुला लगाएगी, M बराबर, L1 प्लस I अपॉन L, N by 2 minus C, यह फॉर्मुला यूच कराएगी, पर M बराबर, L1 लवर लिमिट, यह 20, class interval is 10, frequency is 14, N by 2 यह 25, और 3 को multi-frequency, that is 17, so M बराबर हो जाएगा, 20 plus 10 upon 14, multiply 25 से 17 को के ता हैंगी, that is 8, तो यह जाएगा 20 plus 80 upon 14, जाएगा 5.71, M आजाएगा 20 plus 5.71, M का 1 आजाएगा 25.71, इस प्रकार से अगर class interval unequal है, तो भी हम calculate कर सकते हैं, यह 25.71, तो हमने यहाँ देखा, कि मीडियन जो है, अगर unequal class interval है, तो भी मीडियन निकाल सकते हैं, center size दे रखिए, तो भी मीडियन निकाल सकते हैं, इसके अलावा अगर हमको से कम पूर से अधिक series दे रखिए, तो भी मीडियन की गणना कर सकते हैं, एक और प्रकार है, जिसमें लगा, एक और सवल हमने लिया है, इसमें लिख रखा है, n बराबर 100, यानि टोटल 100 है, समान अंतर वाले 9 वर्ग है, पहला वर्ग है 10 to 20, और यदि 5th, 6th, 7th और 8 की कमलती फ्रिक्मेंसे दे रखिए, 45, 70, 90 और 99, तो मीडियन का मान क्या होगा, यानि टोटल 100 आइटम्स है, और पहला जो क्लास है, पहला क्लास है 10 to 20, दूसरा वर्ग कुछ 9 है, 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60, 60 to 70, 70 to 80, 80 to 90, और 90 to 100, ये 9 क्लास है क्या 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 रहे, n बराबर 100 में समान अंतर वाले 9 वर्ग है, पहला वर्ग है 10 to 20 है, अब देखे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, अब हमने लगना है फ्रिक्मेंशी, और ये CF, कमलती फ्रिक्मेंशी, अब ये कह रहा है, कि 5 वर्ग, 1st, 2nd, 3rd, 4th और 5, 5 वर्ग की कमलती फ्रिक्मेंशी है 55, 60 है 70, उसके बाद है 90, उसके बाद है 99, तो मीदियन क्या होगा, ये आमको निकालना है, अब आप देखिए, ये ही सुचना दे रखिया और मीदियन पूछा है, लास्ट वाल, 180 होगा, तो ये 100 से 99, ये होगा 1, 99 से 90, इसका मान होगा 90, 90 से 70, इसका मान होगा 20, 70 से 75, इसका मान होगा 25, ये हमने से निकालना है, फ्रिक्मेंची, मेडियन M बराबर होता है, साइज औफ, N बाइटूथ आइटम बेगा, सो मेडियन बराबर होता है, साइज औफ, 100 बाइटूथ आइटम बेगा, सो M बराबर हो जाएगा 50 इटम बेगा, 50 आइटम जो है, सब से पहले यहाँ जूटेगा देखिए, तो यह तो होगे ही प्रिट्वेंची यह होगे तो फॉर्मूला लगाएंगे M बराबर L1 प्लस I अपॉन F N बाइ 2 माइनस C यह हमने फॉर्मूला लगाया L1 इसमें है 60 I का मान है 10 F का मान है 25 C का मान आया 45 क्यों यह मान रखना है 60 प्लस 10 अपॉन 25 यह 100 बाइ 2 50 आया माइनस इससे पहले का यह 45 60 प्लस 10 मुल्टिप्लाइ बाइ 5 बाइद बाइ 25 60 प्लस 50 अपॉन 25 60 प्लस 2 तो मेडियन का मान आया 62 इस प्रकाट से देखे कुछ कम सूचना दे रखी हो तो भी हम मीडियन की गन्ना कर सकते हैं तो इस वीडियो में हमने यह जाना कि 37 स्रेणी में मद्यका का निर्दारण किस प्रकार से किया जाता है अगर सामाने स्रेणी हो तो पहले इंकुलूजी हो तो उसको आपको एक्स्कुलूजी में चेंज करना है ओपन एंड सिरी जो जैसे 40 एंड अबाउ दे रखा था या से कम सिरी जो से अदिक सिरी जो तो भी मीडियन निकाला जा सकता है अगर अगर अवरोह इक्रम में दे रखा हो डिसकस करने का प्रियास किया है मैं समस्क्राम ये वीडियो आपके लिए उपियो भी रहेगा